Hello everyone, आज शुरू करेंगे अगेन हम B S C second year mathematics और हम कर रहे हैं आपका पेपर जो फर्स्ट आपका है Abstarct Algebra, उसको हम कंटिन्यू, उसमें हम Linear algebra, कभी कभी ये सेमेस्टर में ये Linear algebra के रूप में भी है, ठीक है, तो Linear algebra के नाम से भी जानते हैं इस इस जो भी लेक्चर लिया जा रहा है आपको, ठीक है, Abstarct Algebra भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो आप पिछले लेक्चर में हमने Linear Transformation मतलब कंटिन्यू कर रहे हैं, Linear Transformation में हमने बहुत कुछ पढ़ लिया। अब हम थोड़ा सा एक्सरसाइज की बात करते हैं, थोड़ा सा क्वेश्चन, एक्सरसाइज छोड़िए, क्वेश्चन देखिए आप। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करवाने वाला हूँ जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। आप मैच कर लेना अपने अनुसार से, कभी ना कभी पूछे गए हैं। ये special video D D U G K P और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी के लिए है। अगर आप दूसरे यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं अपने, क्योंकि ऑब्वियस है इस क्वेश्चन में क्या कहा गया, so that the mapping T such that R square से R cube given by T x y equal to x comma y comma zero is linear। मतलब इस मैपिंग जो डिफाइंड है Linear Transformation जो भी डिफाइंड है मैपिंग ये आर क्यू से आर स्क्वायर से आर क्यू और जो डिफाइंड है फंक्शन मैपिंग डिफाइंड है, इसको आपको Linear Transformation दिखाना है। तो ऑब्वियस है जहां भी लीनियर Linear Transformation होगा ये क्वेश्चन तो होना ही होना है, ठीक है। तो वही उसी के टाइम में हम क्या करते हैं, आगे स्टडी करते हैं। ये बुक का एक्सरसाइज जो है आपका सिक्स ए बुक का पहला क्वेश्चन है, so that the mapping T such that R square से R cube given by T x y equal to x comma y comma zero is linear। अब बता दूं Linear Transformation होने के लिए क्या क्या है, मैं, मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूं, फिर भी मैं इसमें क्वेश्चन कराएंगे हम, ठीक है। अभी तक अगर आपको पिछले वीडियो में कोई भी मैपिंग डिफाइंड या फंक्शन डिफाइंड है, आप उसको Linear Transformation नहीं दिखा पा रहे हो, आपको नहीं आ रहा है कि कैसे दिखाया जाता है, तो कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो को देखिए, आराम से सब कुछ आपको क्लियर हो जाएगा। तो चल चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। आ, मैं आपको बता दूं कि कोई भी मैपिंग फंक्शन डिफाइंड है उसको Linear Transformation कैसे दिखाते हैं। T A x plus B y is equal to A T x A T x is equal to A plus B T y, right. ये दोनों अगर इक्वल हो जाते हैं तो हम कह देंगे ये Linear Transformation है। तो चलिए हम एज्यूम करते हैं, let u equal to assume कर ले x one comma y one, right, and v equal to हम एज्यूम कर ले x two comma y two, ठीक है। अब डिफिनेशन अप्लाई करते हैं, डिफिनेशन अप्लाई करें तो T A U plus B भी। अब u और v जो ए एंड यहाँ पर u और v किससे बिलोंग कर रहे हैं, आर स्क्वायर से, एंड ए कामा बी जो हमारा स्केलर है वो फील्ड are से बिलोंग कर रहा है, क्योंकि इसमें आर क्यू ओवर are है, R square over R, field इसमें क्या है, आर है। तो यहाँ से देखेंगे, पहले हम ये टर्म निकालते हैं, उसके बाद ये टर्म निकालेंगे, लेफ्ट हैंड साइड निकाल लें, राइट हैंड साइड निकालेंगे, दोनों इक्वल हो जाएंगे, हम कह देंगे Linear Transformation होल्ड करता है। टी यू के जगह पे क्या है, x one comma y one, x one comma y one, B V के जगह पे क्या है, x two comma y two, ठीक है। अब यहाँ से क्या करें, थोड़ा सा इसको ए से मल्टीप्लाई करिए, बी से मल्टीप्लाई करिए, तो अभी मल्टीप्लाई करिए, ए से मल्टीप्लाई करोगे तो A x one comma A y one और यहाँ पर प्लस बी से मल्टीप्लाई करिए तो b x two b y two, okay. अब थोड़ा सा इसको ऐड करिए, ऐड करेंगे तो क्या आएगा, A x one plus B x two, पहले को पहले के साथ ऐड कर सकते हैं ना, फिर दूसरे वाले को दूसरे के साथ, तो A y one plus B y two. अब देखिए ये हमारा किस फॉर्मेट का आ गया, जो डिफिनीशन है T x y, T x y का डेफिनेशन है उस फॉर्म में आ गया, टी एक्स वाई के फॉर्म में। एक्स जगह पे A A x one plus B B x two, A y one plus B y two आ गया ना फॉर्म में। अब एक्स जगह पे ये है, वाई की जगह पे ये है। अब डेफिनेशन अप्लाई करिए, डेफिनेशन क्या होता है, x one x comma y comma zero, तो एक्स की जगह पे क्या है, A x one plus B x two comma y के जगह पे क्या है, A y one plus B y two comma zero. आपने लेफ्ट हैंड साइड जब निकाला तो ये आया हुआ है, इसको नोट डाउन करिएगा, देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये आया। अब इसको हम राइट हैंड साइड निकालेंगे, राइट हैंड साइड क्या आने वाला है, देखिए राइट हैंड साइड ये होगा हमारा, ठीक है। राइट हैंड साइड क्या है, A T x plus B T y, यही है ना, ये हमारा है राइट हैंड साइड। अब हम देखिए यू हमने एज्यूम किया हुआ है ना, तो ए टी यू और टी भी। देखिए तो यहाँ पर यू की जगह पे क्या है, x one comma y one और यहाँ से x two comma y two, है ना। डेफिनेशन क्या है, देखिए डेफिनेशन क्या है, x one comma y one comma zero. यहाँ से डेफिनेशन आप अप्लाई कर लीजिए, A X one comma Y one comma zero plus B X two comma Y two comma zero, ठीक है। अब ए से मल्टीप्लाई करिए यहाँ पर, A X one A Y one comma zero plus B X two B Y two comma zero, multiply कर लिया। अब ऐड करते हैं पहले वाले को पहले के साथ, दूसरे वाले दूसरे के साथ, तीसरे वाले तीसरे के साथ ऐड कर लेते हैं, देखते हैं क्या आता है हमारा, ये टर्म आता है कि नहीं आता है, ठीक है। तो ऐड करते हैं हम यहाँ पर, देखिए यहाँ पर A X one plus B X two A Y one plus B Y two, देखिए हमारा जो आया A T U plus B T V, ये आया, ठीक है, ये आया। और जो हमारा T A U plus B V ये ये आया हुआ है, दोनों इक्वल होगा तो हम कह देंगे कि वो Linear Transformation है। यस, दोनों इक्वल आ रहा है, इसका मतलब क्या है, T is linear, T is linear. तो कोई भी मैपिंग फंक्शन डिफाइंड है, आराम से आप बस इसी फार्मूले को अप्लाई करिए, आराम से कोई भी क्वेश्चन आप लीनियरिटी उस कंडीशन जो है दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। तो पहला क्वेश्चन था, आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है कि show that the mapping T such that R square so R square is given by T x y equal to y comma x, क्या दिया है, y comma x defined है, ठीक है, is an isomorphism. मतलब आइसोमॉर्फिज्म होने के लिए बहुत से हमने कंडीशन पढ़ा है। पहला पढ़ा है कि अगर कोई भी फंक्शन या मैपिंग आइसोमॉर्फिज्म है, मतलब आइसोमॉर्फिक है, तो वो वन वन अन टू होगा, वो वो क्या होगा, इन्वर्टेबल होगा, वो नॉन सिंगुलर होगा। हाँ, तो इस तरह से हमने पढ़ा, थ्योरम भी बहुत किया हुआ है। तो कैसे करेंगे इस, इस क्वेश्चन को कि कोई भी फंक्शन जैसे हमको दिया डिफाइंड है T R square to R square दिया है, उसके बाद टी एक्स वाई क्या दिया है, टी एक्स वाई दिया है, वाई कामा एक्स दिया हुआ है। इसको दिखाना है आपको, आइसोमॉर्फिज्म दिखाना है। मतलब इसमें दिखाना ये है कि जो T is isomorphism isomorphism and, या आप ऐसे कर सकते हो आर स्क्वायर आर स्क्वायर के क्या है, आइसोमॉर्फिक है, ये करना आपको। तो इसको दिखाने के लिए टी को वन वन अन टू दिखाना पड़ेगा। Now We prove that, now we prove that T is one one and onto. अगर वन वन ऑन टू दिखा देते हैं तो हम कह देंगे क्या है कि वो आइसोमॉर्फिज्म है। क्या है? आइसोमॉर्फिज्म है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, दो एलिमेंट इसके डोमेन्स लीजिए, x one comma y one and x two comma y two belongs to R square. तो जो उनका इमेज होगा ना वो क्या होगा, इक्वल होगा अगर वो वन वन है तो। ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू डिफिनीशन, डिफिनीशन क्या डिफाइन है, y कामा x है, टी एक्स वाई का डिफिनीशन क्या है, y कामा x है। तो यहां से क्या हो जाएगा, y one comma x one and y two comma x two. One one की डिफिनीशन यही नहीं कहती है कि अगर मान लीजिए कोई फंक्शन डिफाइन है उसके डोमेन से आप दो एलिमेंट लेते हैं तो उसका इमेज अगर इक्वल है, सर अगर एफ दो एलिमेंट आप x कामा वाई लेते हैं डोमेन से तो f x equal to y है तो इम्प्लाई करना चाहिए x equal to Y, तभी तुम कहेंगे वो वन वन है। ठीक है, तो यहां से देखेंगे कि वाई वन इक्वल है वाई टू के एंड एक्स वन इक्वल है एंड एक्स वन इक्वल है एक्स टू के, तो this imply x one comma y one equal to x two comma y two. इसका मतलब क्या हो गया कि t हमारा क्या हो गया, t हमारा वन वन हो गया। This imply T is one one, T is one one. T को हमने वन वन दिखा दिया, अब T को हम क्या दिखा दें, अगर ऑन टू दिखा दे तो हमारा ये प्रूफ हो जाएगा कि आइसो T जो है वो हमारा क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है। क्या है, आइसोमॉर्फिज्म है। तो let y comma x belongs to R square. अब देखिए ऑन टू दिखाने के लिए क्या होता है, ऑन टू दिखाने के लिए इस को डोमेन से कोई भी आप एलिमेंट लो, कोई भी एलिमेंट लो, एक एलिमेंट ऐसा इस डोमेन से एग्जिस्ट कर जाए जिसका इमेज ये बन जाए तो हम कहेंगे वो ऑन टू है। तो let y comma x belongs to R square, then let for every, कोई भी आप लें इससे, इस टाइप का कोई भी एलिमेंट ले आर स्क्वायर से, then there exist x comma y belongs to domain R square, domain R square such that T x T x y is equal to y comma x. Hence T is onto. कहने का मतलब ये हुआ कि y कामा x जैसा आप कोई भी एलिमेंट are square से लेंगे कोडोमेन से, आपको इस टाइप का इसमें मिल जाएगा एलिमेंट x पर कामा y type का एलिमेंट are domain से मिल जाएगा such that T x y equal to y comma x। इसका मतलब क्या हुआ, T is onto. T one one और ऑन टू दोनों हो गया। इसका मतलब क्या है कि T क्या है हमारा आइसोमॉर्फिज्म है। Therefore therefore T is isomorphism, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए, कोई फंक्शन मैपिंग डिफाइंड हो, आपसे पूछा ये जाता है कि उसे नॉन सिंगुलर दिखाइए, पहला कंडीशन, उससे आप इन्वर्टिबल दिखाइए दूसरा कंडीशन, उससे आज उससे आज आइसोमॉर्फिज्म दिखाइए। तो तीनों कंडीशन में आप वन वन ऑन टू अगर दिखा देते हो तो हम कह देंगे कि क्या है वो आइसोमॉर्फिज्म है, नॉन सिंगुलर है और इन्वर्टिबल है। चलिए हम इसका आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आपको क्या दिखाना है, लीनियर दिखाना है, यानी Linear Transformation दिखाना है। I hope इसको आप कर लोगे, ठीक है, इजी बिल्कुल है, सेम वही। इस क्वेश्चन नंबर थ्री में जो है आपका, इसमें फोर क्वेश्चन है, मैंने बस एक क्वेश्चन लिया हुआ है। क्या लिया हुआ है, एक क्वेश्चन लिया हुआ, पहला क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन आप करिएगा, ठीक है। तो वही सिंपल है, हम कैसे दिखाना है, अगर दिखाना है हमको लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन A U plus B V is equal to A T U plus B T V, अगर ये प्रूफ कर देते हैं तो हम कह देंगे कि वो Linear Transformation बना रहा है। ये एक ही फॉर्मूला है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, u equal to assume कर लें, क्या है थ्री डायमेंशन है, तो एज्यूम कर लें x one comma y one comma z one, और v equal to हम क्या एज्यूम कर लें, v equal to assume कर लें x two comma y two comma z two. हाँ, एंड इसका जो फील्ड स्केलर एज्यूम करेंगे हम आर से एज्यूम कर लेते हैं, sorry a comma b belongs to R, है ना। चलिए डिफिनेशन पर आपने अप्लाई कर दीजिए, बिल्कुल ये आ जाएगा, इजीली आ जाएगा। हाँ, तो करते हैं इसको। तो यहाँ से यू की जगह पे क्या है x one y one z one, और v की जगह पे क्या है एक्स टू वाई टू और जेड टू, राइट कर दिया हमने, ठीक है। अब सिंपल वही मल्टीप्लाई करते हैं ऐसे बी से इसमें। हाँ, तो देखिए कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पर यहाँ से ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो A x one comma A y one A z one, दूसरा यहाँ पर क्या है बी से करेंगे B X two, B Y two और बी जेड टू, है ना, ये आ गया मल्टीप्लाई करने का। सिंपल आप इसको ऐड कर लें, तो ऐड करेंगे तो T X one plus B X two A Y one plus B Y two और A Z one plus B Z two, है ना। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। डिफिनीशन क्या है देख लीजिए, डिफिनीशन क्या है अप्लाई कर दीजिए। डिफिनीशन ये एक्स है, ये टोटल एक्स है, ये टोटल वाई है और ये टोटल क्या है जेड है। डिफिनीशन हमारा क्या है, x minus y comma x minus z, देख रहे हैं x minus y comma x minus z, value रखिए और आ जाएगा। तो जब आप अप्लाई करोगे तो ए you plus B भी जो आएगा ये वाला टर्म वो इक्वल होगा इसके, जब यहाँ अप्लाई करो, क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत पढ़ चुके हैं, तो आप इसको खुद ट्राई करिएगा, ठीक है, ये इक्वल ऑटोमेटिकली आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में I think three या फोर क्वेश्चन दे रखे हैं, आप कर लीजिएगा, ठीक है, इजी बिल्कुल है, इसको भी आप कर लीजिए, ट्राई कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर four में, क्वेश्चन फोर में आपको क्या दिखाना है, लीनियर है कि नहीं ये दिखाना है। क्वेश्चन नंबर फोर में दिया गया है, क्या दिया गया है कि the show that the following following mapping is not linear, linear नहीं होगा, ये दिखाया गया, पूछा जा रहा है आपसे क्वेश्चन नंबर फोर में कि लीनियर नहीं होगा। तो एक पहला क्वेश्चन देखिए, T such that R square to R square और डिफाइन क्या है T X Y, T X Y define है साइन एक्स और वाई। ये आपसे क्वेश्चन दिया है sine x comma y, sine x comma y, ठीक है। तो बस सिंपल यही सब चीजें इसमें भी करनी है। क्वेश्चन नंबर फोर में भी आपको क्या करना, लीनियर नहीं है यानी Linear Transformation नहीं है ये दिखाना है। तो बस सिंपल है कि जो डिफिनेशन है T A U plus B V not equal to A T U plus B T V, मतलब एक्स why you ले सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, ये इक्वल नहीं आएगा, तो यहाँ पे क्या होगा, Linear Transformation नहीं होगा। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये है। सेकंड क्वेश्चन भी मैं लिख देता हूं, आप ट्राई करिएगा, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन में मैं लिख देता हूं, मैं भी मैं लिख देता हूं क्या दिया हुआ है, T X Y one plus x comma y, ठीक है।
मतलब कि दोनों क्वेश्चन में आपको लीनियर Linear Transformation नहीं बनेगा, ये आपको दिखाना है, ठीक है। तो ऑब्वियस है जो डेफिनेशन आप अप्लाई करते चले आ रहे हो वही अप्लाई करना। यहाँ पर क्या होगा, ये लेफ्ट और राइट साइड क्या होगा, इक्वल नहीं आएगा। करिएगा, नहीं आएगा तो कमेंट करिएगा, बताइएगा, बताएंगे फिर से। I hope लेकिन आपको आ, ये है कि ये क्लियर है कि आपको ये आ जाएगा, ये समझ में आ जाएगा, क्योंकि जो डेफिनेशन अप्लाई कर रहे हैं ना ये वाला, वही डेफिनेशन यहाँ पे अप्लाई करना है और आ जाएगा। वो लीनियर नहीं है तो क्यों नहीं है, क्योंकि लेफ्ट साइड इसका जो इक्वल नहीं ये आएगा इसका, ठीक है। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, जैसे कोई भी क्वेश्चन दिया हो और उसका नल रैंक, नल्टी कैसे सारा चीज़ फाइंड करते हैं उसी से हम फाइंड करने वाले हैं, ठीक है। और ये पूछा भी गया क्वेश्चन, आइए देखते हैं क्वेश्चन। ये जो क्वेश्चन आपको करने वाले हैं ना, ये जो क्वेश्चन राइट किया गया है, ये नेट, गेट, एन वी एच एम, टीफर कहाँ नहीं पूछा जाता है, आप ये बताइए ये क्वेश्चन कहाँ नहीं पूछा जाता है। और कोचिंग बड़े बड़े जो आप जाओगे प्रिपरेशन करने कोचिंग सेंटर में तो ऐसे ही वो लोग भी बताते हैं। और ये आपके यूनिवर्सिटीज में DDU GKP दो हज़ार बारह चौदह में पूछा गया था क्वेश्चन ये। हालांकि क्वेश्चन ना बड़ा वो नहीं है, एक क्वेश्चन में सब कुछ जो भी चीज़ अब मैंने आपको बताया है, range, rank, null space, nullity, सारा मैं निकाल के आपको दिखा दूंगा। Find the rank, rank, range, range जिसे इमेज सेट भी बोलते हैं, इमेज आप टी भी बोलते हैं, range, rank, null space and nullity of linear transformation. Transformation का डिफाइन है R square to R cube defined by T X Y square to X plus Y comma X minus Y comma Y. इस Linear Transformation का आपका रेंज सेट, रेंज सेट में क्या कौन कौन से एलिमेंट आएंगे, ठीक है, रैंक क्या होगा इसका, Null space में, Null space में Null space क्या आएगा, हाँ, उसके बाद इसका नल्टी क्या आएगा, ठीक है। तो सारी चीजें इस वीडियो में हम देखेंगे। चलिए इसको आ, करते हैं क्वेश्चन को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अगर आप प्रिपरेशन करने जा रहे हैं तो ये आपके लिए संजीवनी बूटी का काम करेगा, ठीक है। पहली बात मैं आपको दिखा दूं थोड़ा सा, देखिए आर क्यू से आर, आर स्क्वायर से आर क्यू, डायमेंशन ऑफ इसका जो डोमेन है ना उसका क्या है, टू है, इसका हम यूज करेंगे। हाँ, डायमेंशन इसका क्या है, टू है। डिफिनेशन क्या डिफाइंड है, T X Y is equal to X plus Y comma X minus Y comma Y, ठीक है। The standard standard basis of R square, vector space R square का स्टैंडर्ड बेसिस क्या होता है, हमने क्या उसे ले लिया, बी वन से ले लिया, किससे ले लिया, बी से ले लेते हैं। क्या होता है, जीरो वन कामा जीरो और जीरो कामा वन, है ना। आर क्यू का स्टैंडर्ड बेसिस क्या होता है, वन कामा जीरो और जीरो कामा वन। कभी भी R cube R square sorry R square की बात की जाएगी तो इसके बेसिस में यही दो स्टैंडर्ड बेसिस में यही दो एलिमेंट आते हैं। अब डिफिनेशन पे वन कामा जीरो रखिए और जीरो कामा वन रखिए, चलिए रखते हैं। तो वन कामा जीरो, तो यहाँ से क्या आएगा, वन वन और जीरो, ठीक है, ये आ गया। यहाँ पर मैंने रखा हूँ वन कामा जीरो, मैंने यहाँ पर रखा और ये अप्लाई करने पे one one comma one comma zero आया। अब दूसरा क्या है, जीरो कामा वन रखेंगे, जीरो कामा वन क्या रखेंगे, जीरो कामा वन रखेंगे तो क्या आएगा, वन माइनस वन और वन आएगा। तो इसके बेसिस में यानी जब आपने इसका डिफिनेशन अप्लाई किया तो क्या आया आपका बेसिस में, मतलब ये रेंज सेट के बेसिस में कौन कौन से एलिमेंट आए, रेंज सेट में क्या आया, the range of T is the range of T is क्या आया, यही दो एलिमेंट आ रहे हैं ना, one comma one comma zero and one comma minus one comma one, ठीक है। यानी उसके R T image of T में कौन कौन से एलिमेंट आ रहे हैं, यही तो आ रहे हैं ना आपके one comma one, one comma one जी, वन का यहाँ पर वन रखेंगे जीरो आएगा, वन आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, वन आएगा, यहाँ पर जीरो आएगा, ठीक है। वन कामा वन कामा जीरो आ रहा है, क्या आ रहा है। अब हम जानते हैं कि रैंक की डेफिनेशन क्या है। रैंक की रैंक ऑफ टी को हम रोटी बोलते हैं या उसको हम बोलते हैं डायमेंशन ऑफ आर टी। कितने एलिमेंट है इसके अंदर, जो आपका रैंक रैंक ऑफ टी क्या होगा, इसके रेंज सेट में कितने एलिमेंट हैं, एक और दो, दो एलिमेंट में, यानी इसका रैंक क्या आ गया, रैंक ऑफ टी क्या आ गया, टू आ गया, ठीक है। अरे एक दो ही एलिमेंट तो है, एक one comma one comma zero, एक one comma minus one comma one आए हैं, दो ही एलिमेंट तो हैं। अब Null space के डिफिनेशन देखिए क्या होता है। Null space के डिफिनेशन क्या होता है, Null space को हम Null space को हम एन टी भी बोलते हैं और इमेज ऑफ टी और रैंक ऑफ टी को हम आर टी भी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम इमेज ऑफ टी या रेंज ऑफ टी भी बोलते हैं। तो डिफिनेशन क्या होता है, x comma y belongs to R Q R square such that T x y is equal to zero.
यही तो होता है डेफिनेशन इमेज Null space का। तो एक्स वाई क्या डेफिनेशन है, ये डेफिनेशन अप्लाई है। तो एक्स प्लस वाई इसको हम जीरो कर देंगे, टी क्या है definition, T X Y equal to zero. तो T X Y equal to zero का मतलब हो गया x plus y equal to zero, x minus y equal to zero और वाई बराबर जीरो, यानी x equal to zero और वाई बराबर भी क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यानी इसके Null space में कौन क्या आया, Null space में x comma y zero comma zero आया, क्या है, जीरो कामा जीरो आया। तो Null space में एन टी इक्वल टू हमने निकाल दिया, जीरो कामा जीरो आया। अब नल्टी की बात करें तो हम जानते हैं definition rank of T plus nullity of T equal to dimension of domain, जानते हैं ना ये डेफिनेशन होता है ना। तो यहाँ रैंक ऑफ टी तो निकाल चुके हो, रैंक ऑफ टी निकाल चुके हो आप, टू आया हुआ है, कितना आया, टू आया हुआ है। रैंक ऑफ टी कितना आया जी, टू आया हुआ है। तो टू यहाँ पर और नल्टी आपको निकालना है और डायमेंशन ऑफ कोडोमेन क्या है, टू है, तो आप रख दीजिए। तो रैंक नल्टी टू ये माइनस टू क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यानी जो नल्टी ऑफ टी है वो क्या मिल गया आपको, zero. Nullity of T zero, null space ये आ गया आपका, रैंक ऑफ टी आपका ये आ गया, रैंक ऑफ टी यहाँ पे ये आ गया, और रेंज सेट में कौन कौन से एलिमेंट आ रहे हैं ये आ गए, दो आ गए। तो एक क्वेश्चन में हमने सारा आपको निकाल के दिखा दिया कि रैंक क्या होता है, इमेज क्या होता है और रेंज सेट क्या होता है और नल्टी क्या होता है। तो वीडियो स्टॉप करके इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चाहे बीएससी सेकंड ईयर में हो, चाहे आप जहां भी Linear algebra पढ़ रहे हो, नेट गेट टीफर एंड बीएचएम, सारी जगह ये चीज क्वेश्चन आपको मिलेगा, कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा, ठीक है। तो इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में हम लीनियर फंक्शनल स्टार्ट करेंगे Linear Transformation में, ठीक है। तो चलिए इसके साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। क्वेश्चन आपको बुक में एग्जांपल्स एक्सरसाइज में दे रखे हैं क्वेश्चन इससे सिक्स ए में और भी क्वेश्चन दे रखे हैं इस टाइप के, तो आप ट्राई करिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, bye bye.